नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित कुमार और जी न्यूज़ में आपका स्वागत है। दोस्तों आज बात करेंगे Mukul Roy के बारे में। जी हां, Mukul Roy पश्चिम बंगाल की भारतीय जनता पार्टी के सबसे प्रमुख नेताओं में से एक थे। ये शब्द क्यों बता रहे हैं वो भी आपको बता देते हैं, क्योंकि हाल ही में पता चला आज पश्चिम बंगाल की टीएमसी पार्टी के साथ Mukul Roy जुड़ चुके हैं। Mukul Roy ने हाल ही में दोपहर के बाद टीएमसी के सुप्रीमो ममता बनर्जी के साथ मुलाकात की और उसने वहां जाकर टीएमसी का झंडा अपने हाथ में थाम लिया। जो लोग Mukul Roy को नहीं जानते उनकी जानकारी के लिए हम बता दें कि 2006 में टीएमसी के द्वारा चुने गए उच्च सदन में वो चुने गए थे और 2012 में भी वो उच्च सदन के लिए चुने गए थे। और उन्होंने 2012 में यानी कि 2012 में भारत के 32वें रेलवे मिनिस्टर के रूप में अपना कार्यकाल संभाली थी। उन्होंने सितंबर 2017 को टीएमसी से इस्तीफा दे दिया। उसके तुरंत बाद ही उन्होंने राज्यसभा से भी इस्तीफा दे दिया था। वही उसी साल 3 नवंबर को उसने बीजेपी का झंडा अपने हाथ में थाम लिया था। दोस्तों, Mukul Roy की तृणमूल कांग्रेस में वापसी हो चुकी है। टीएमसी सुप्रीमो पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने पुरानी सहयोगी का स्वागत करते हुए उन्हें अच्छा लड़का बताया और उन्होंने ये भी कहा है राजीव बनर्जी सहित टीएमसी के और भी बड़े बड़े नेता जो बीजेपी में जा चुके हैं उनकी वापसी के लेकर हम अभी बात नहीं कर सकते। इधर Mukul Roy ने कहा कि बंगाल में जो स्थिति है उसमें कोई भी बीजेपी में रहेगा नहीं। उन्होंने ये भी कहा कि दीदी के साथ कोई भी मतभेद नहीं था और हम इस मतभेद को टालना चाहते हैं। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष का पद संभालने वाले Mukul Roy ने कहा कि वो सभी परिचित चेहरे को फिर से देखकर बहुत खुश है और वो इन लोगों के साथ काम करके उन्हें संतुष्टि भी मिलेगी। हालांकि आपकी जानकारी के लिए बता दें, वो 2015 में राष्ट्रीय महासचिव के पद से उन्हें हटा दिया गया था टीएमसी की तरफ से। वो नवंबर 2017 को ही बीजेपी में शामिल हुए थे। ममता बनर्जी के भतीजे तीनों और तृणमूल के सांसद रह चुके अभिषेक बनर्जी ने कहा कि वो बहुत ही अच्छा दिल, नेक दिल इंसान है, उन्हें इस पार्टी में स्वागत है। हालांकि कुछ दिन पहले उसने अभिषेक बनर्जी को देखने के लिए अस्पताल भी पहुंचे थे। ममता बनर्जी ने कहा, आप लोगों ने देखा कि लैंडस्लाइड विक्ट्री हासिल की, मुकुल अच्छा लड़का है, उसे डरा धमका कर और एजेंसियों को डरा कर बीजेपी में ला गई थी, लेकिन उसे यहाँ वापस आकर मानसिक शांति मिलेगी। बीजेपी ने बहुत अधिक शोषण किया था उनके साथ। ममता ने Mukul Roy को क्लीन चिट देते हुए कहा, हमारा दल शक्तिशाली है, जिन लोगों ने हमारी पार्टी के साथ गद्दारी की उन लोगों को कभी वापस नहीं लिया जाएगा। लेकिन मुकुल को क्लीन चिट देते हुए उन्हें कहा कि वो बहुत अच्छा लड़का है, उन्होंने कभी टीएमसी के साथ गद्दारी नहीं की थी। Mukul Roy के पहले बीजेपी से टीएमसी के जाने और फिर वापस को लेकर पत्रकारों ने विचारधारा पर सवाल उठाए और उनको लेकर ममता बनर्जी ने कहा कि Mukul Roy पार्टी में वापसी हम उनको स्वागत करते हैं, क्योंकि हमें सबको संतुष्ट नहीं कर सकते, लेकिन ये Mukul Roy को जरूर कर सकते हैं, क्योंकि Mukul Roy ने टीएमसी पार्टी के लिए पहले से बहुत ज़्यादा अच्छा काम कर चुकी थी। वो उनके लिए वो अच्छी है। वो बीजेपी छोड़कर वापस आए। बीजेपी आम लोगों की पार्टी अब नहीं रही, वो गुंडे और एजेंसियों की पार्टी बन चुकी है। Mukul Roy को पार्टी में क्या जिम्मेदारी संभाली दी जाएगी वो उसको लेकर अभी बात को टल रही है ममता बनर्जी ने। उसने कहा कि इस सब की एक बोर्ड मीटिंग होगी, जब उसके बाद ही ये फैसला लिया जाएगा। दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा आप हमें comment बॉक्स पे आके ज़रूर comment कीजिए। तब तक के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। मैं मिस्टर अमित कुमार जी न्यूज़ की तरफ से आप सभी को मेरा हार्दिक नमस्कार।